राज्यामध्ये तीन जूनपर्यंत मान्सूनचं आगमन होईल असा अंदाज वर्तवण्यात आला होता. मात्र अजूनही पावसाची प्रतीक्षा आहे. त्यामुळं आता मान्सूनची स्थिती काय आहे हे जाणून घेण्यासाठी आपल्यासोबत Pune हवामान विभागाचे प्रमुख अनुपम कश्यपी सर आहेत. सर, अजूनही पावसाची प्रतीक्षा आहे, याची काय कारणं आहेत? कधीपर्यंत Monsoon Maharashtra त दाखल होईल?
नमस्कार. बेसिकली जो देखा जा रहा है, ये देखेंगे Monsoon के उत्तरी सीमा जहाँ तक Monsoon आज के दिन तक पहुंच चुका है, ये जो लाइन देख रहे हैं यहाँ तक Monsoon ये साइड में पहुंच चुका है, यानी कि कुछ हिस्सा अरब सागर, बंगाल के खाड़ी एवं इधर पूरा के पूरा नॉर्थ ईस्ट India, साथ में पूरा केरल, एरियाज ऑफ तमिलनाडु एवं कुछ एरिया कर्नाटका ये कवर कर चुका है। अभी जो ऐसा सवाल आया, क्योंकि आप जानते होंगे ये साल ऑनसेट ओवर केरल, जो केरल में Monsoon दस्तक, ये जो सामान्य दिन एक जून होता है उससे तीन दिन पहले यानी कि उनतीस मई तक दस्तक दे चुका था। बट थिंग is, ये दस्तक देने के बाद इसका प्रोग्रेस जो है, प्रोग्रेस थोड़ा सा स्लो है, जितना होना चाहिए एक्सपेक्टेड था उतना अरब सागर वाला हिस्सा या बंगाल के खाड़ी वाला हिस्सा खास कुछ आ, हुआ नहीं था, क्योंकि हर साल देखा जाता है कि ये मानसूनी करंट शुरुआत में लैंड एरिया में एस्टेब्लिश होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। ये साल भी उसका आ, आ, दूसरा ऑल्टरनेट कुछ नहीं है, ये साल भी थोड़ा बहुत टाइम ले रहा है। लेकिन अभी जो देखा जा रहा है आगामी दिनों में बारिश areas of Karnataka, Tamil Nadu, coastal Andhra Pradesh, ये सब अच्छा बारिश हो रहा है। जो देखा जा रहा है ए, कल यानी कि सात तारीख से ए, ए, हमारे प्रदेश का दक्षिणी हिस्सा यहाँ पे भी नमी काफी हद तक बढ़ जाएगा, आना ऑलरेडी शुरू हो चुका है। अरब सागर होते हुए पश्चिमी हवा के साथ नमी आएगा, वेस्टर्नली हवा के साथ आएगा। बंगाल के खाड़ी होते हुए भी मराठवाड़ा, विदर्भ में नमी पहुंचेगा। तो नेचुरली अभी तक जो Monsoon आने से पहले जो Monsoon पूर्वी बारिश, वो भी अभी तक ठीक ठाक नहीं हुआ। हमारा जो एक्सपेक्टेशन कि ऑलरेडी छुटपुट शुरू हो चुका है दक्षिणी हिस्सा प्रदेश का, ये आगामी दिनों में सात आठ तारीख से धीरे धीरे बढ़ेगा एवं आठ नौ दस ग्यारह बारह प्रदेश में अच्छा Monsoon पूर्वी बारिश मिलने का संभावना रहेगा।
सर, काय कारणं आहेत आतापर्यंत ज्या पद्धतीने अंदाज वर्तवण्यात आला होता की पाऊस वेळेवर येईल, अर्थात तीन तारखेपर्यंत होईल, परंतु अजून देखील आला नाहीये, काय कारण आहे त्याची?
ये देखिए, मानसूनी जो बारिश, Monsoon इसमें केवल बारिश होने से नहीं होता, कुछ कुछ विंड रिवर्सल ये होना चाहिए, साथ में कंटिन्यूअस आपका सब एरिया में 2.5 मिलीमीटर या उससे ज़्यादा बारिश होना चाहिए, एवं आपका जो बंगाल के खाड़ी वाला हिस्सा एवं अरब बंगाल के खाड़ी वाला हिस्सा एवं अरब सागर वाला हिस्सा, ये दोनों ही स्ट्रांग होना चाहिए। अभी तक जो देखा जा रहा है, ये अ, अ, अभी जो देख रहे हैं ये अरब सागर वाला हिस्सा क्लाउड पैचेस, कन्वेक्टिव एक्टिविटीज दिख रहा है, बंगाल के खाड़ी में भी दिख रहा है एवं लैंड एरिया में स्लोली ये आगे बढ़ रहा है। इवन हमारे प्रदेश का दक्षिणी हिस्सा यहाँ पे आज के दिन काफी प्री Monsoon एक्टिविटी रिकॉर्ड होगा एवं जैसे जैसे दिन आगे जा रहा है ये एक्सपेक्टेड है कि ये अरब सागर वाला हिस्सा एवं बंगाल के खाड़ी वाला हिस्सा दोनों ही हमारे प्रदेश में स्लोली मॉडरेटली एक्टिव होगा। जो क्लासिकल ऑनसेट बहुत ही स्ट्रांग Monsoon ऑनसेट ऐसा शायद नहीं होगा, लेकिन काफी अच्छा बारिश अभी Monsoon पूर्वी बारिश प्रदेश का दक्षिणी हिस्सा होते हुए आगे मिलेगा।
जी सर, राज्यामध्ये Monsoon कधीपर्यंत ऍक्टिव्ह होईल, आपल्याला असं दिसेल की पाऊस सुरू झालाय?
ये जैसे बताया मैंने, जो देखा जा रहा है कि करीब 8-9 तारीख से ही monsoon, not monsoon, pre monsoon activity बढ़ेगा। नमी बढ़ने के कारण प्रदेश में प्री Monsoon जो Monsoon पूर्वी बारिश बढ़ने का संभावना रहेगा। Monsoon पूर्वी बारिश मतलब इसमें मेघ गर्जना, कड़कड़ाहट ये रहेगा, थंडर एक्टिविटी रहेगा, लाइटनिंग रहेगा एवं साथ साथ में मोमेंटरीली तेज हवा। एवं ये जो बारिश का नमूना माने जो प्रकृति, ये स्पेशली कंटिन्यूअस बारिश दिन भर नहीं होगा, ये स्पेशली आफ्टरनून टाइम 3-4 बजे से ये होता है एवं शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, बहुत ज़्यादा समय नहीं होगा, लेकिन मे बी शुरुआत में 40 मिनट एक घंटा आफ्टरनून समय हो के एक आधा तेज बारिश उस बीच में रहेगा, ऐसा टाइप। एवं एक्सपेक्टेड 10, 11, 12 ये पीरियड तक जैसे जैसे आपका Monsoon पूर्वी बारिश एवं साथ में Monsoon का आगमन ये मोरलेस साथ साथ में ही होता जाएगा।
जी सर, अर्थात म्हणजे पुढच्या दोन ते तीन दिवसात चांगला पाऊस मिळेल आपल्याला.
यस, आपका Monsoon पूर्वी बा, बारिश अभी प्रदेश में मिलने का संभावना तय है एवं सदर्न पार्ट ऑफ प्रदेश का यहाँ पे ही एक्सपेक्टेड है। अभी तक जो लग रहा है कि Monsoon का ऑनसेट पहले होने जा रहा है, मे बी उसमें भी थोड़ा सा
कुठल्या कुठल्या भागामध्ये पाऊस होण्याची शक्यता आहे पुढील दोन तीन दिवसात?
यस, आपका जो देखा जा रहा है, जो आपका पश्चिमी हवा वेस्टर्ली विंड अरब सागर होते हुए आ रहा है, ये सह्याद्री रेंज इसमें टकराने के बाद स्पेशली कोंकण गोवा एवं साथ में घाट एरियाज ऑफ मध्य Maharashtra, यहाँ पे बारिश अगला 48 आवर्स के बाद बारिश बढ़ने का संभावना रहेगा एवं साथ साथ में मराठवाड़ा में भी बारिश बढ़ने का संभावना रहेगा। विदर्भ एरिया इनिशियल जो देख रहे हैं अभी शुरुआत 48 घंटे उतना बारिश संभावना कम, बट इसके बाद यहाँ पे भी स्लोली, अ, Monsoon पूर्वी बारिश संभावना बढ़ता जाएगा। एवं जैसे ही 10, 11, 12, 13 मैंने बताया कोंकण गोवा मध्य Maharashtra एरियाज ऑफ मराठवाड़ा यहाँ पे बारिश मिलना शुरू होगा।
अर्थातच यंदाचं Monsoon चांगलं असणार आहे. राज्यामध्ये कशा पद्धतीचा पाऊस होईल, काय अंदाज आहे हवामान खात्याकडून?
ये जैसे बताया अभी स्पेशली हम लोग वेट कर रहे हैं Monsoon पूर्वी बारिश। Monsoon पूर्वी बारिश अभी अगला दिनों में may be within 1 week आपका अच्छा, अ, अ, बारिश स्पेशली कोंकण गोवा मध्य Maharashtra सदर्न पार्ट ऑफ मध्य Maharashtra दक्षिणी हिस्सा एवं मराठवाड़ा का भी दक्षिणी हिस्सा यहाँ पे आने जा रहा है। कोई कोई जगह चेतावनी भारी बारिश का स्पेशली, अ, द, द, ए, सिंधुदुर्ग रत्नागिरी जिला एवं मध्य Maharashtra का भी दक्षिणी हिस्सा यहाँ पे चेतावनी घाट एरियाज के लिए संभावना बनेगा अराउंड 10 टू 12 13। एवं ये स्लोली ये जो Monsoon पूर्वी से मानसूनी बारिश धीरे से परिवर्तित होता नजर आएगा हमारे प्रदेश में। मे बी नेक्स्ट 7-10 डेज हमारे लिए, हमारे प्रदेश के लिए Monsoon एक्टिविटी आने का, बढ़ने का संभावना है। बट जैसे बताया कि may not be very strong onset, ये ऐसा नहीं होगा, बट मध्यम प्रकृति बारिश मिलेगा, कहीं कहीं जगह, अ, चेतावनी भी आएगा, स्पेशली कोंकण एवं, एडजेसेंट मध्य Maharashtra घाट एरियाज के लिए भी अगला 4-5 दिन में।
अ, सरांनी जसं सांगितलेलं आहे की Monsoon जरा हळूहळू पुढं येत आहे. अर्थातच पुढच्या दोन ते तीन दिवसात अनेक ठिकाणी पाऊस पडेल, अ, मध्य पाऊस असणार आहे, परंतु त्याचबरोबर डोंगरमाथ्यांवर असेल, कोकण भागामध्ये मुसळधार पावसाचा अंदाज देखील त्यांनी या ठिकाणी वर्तवलेला आहे. सध्याची जर स्थिती आपण बघितली तर, अ, मा-, राज्यामध्ये चांगल्या पावसाचा देखील अंदाज Pune हवामान खात्याकडून वर्तवण्यात आलेला आहे. कॅमेरामॅन विजय राऊतसह मी मिकी घई, ABP Majha, Pune.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.